दोस्तों मारूती सुजूकी ने अपनी मोस्ट पॉप्लर MPB ECO CNG को नए BS6 पैट्रोल इंजन के साथ दौंच कर दिया है इस से रिलेटेड सारी जानकारी आप से शेर करने वाला हूँ बने रहे मेरे साथ वीडियो के अंतर तक और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल लरूज आटा ब्लोग को और साथ में बेल आइकन का भी बटन दबा दीजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पोचे मैं हुई रोजाना आटो मोबाल सेक्टर से जुड़ी न्यूज, रिब्यूज, टेस्ट ड्राइब, वाकराउंड, कमपैरेजन, एसेसरीज आपसे साजा करते रहता हूँ तो चले दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं इंडिया की सबसे बड़ी कार मैनुफेक्चरर मारूती सुजूकी ने अपनी मोस्ट पॉपलर MPV ECO CNG को नए बियस सिक्स कंप्लाइंट पैट्रोल इंजन के साथ लाँच कर दिया है दोस्तों वही हम इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइस जाती है 4.64 लाक टू 5.06 लाक एक्सो रूम दिल्ली जो की बियस फूर कंप्लाइंट के मुकाबले में 30,000 एक्सपेंसिव है दोस्तों मारूती सुजूकी ने अपनी इस पॉपलर MPV ECO CNG को केबल 5 सीटर कॉन्फिगरेशन में लाँच किया है दोस्तों इसका 7 सीटर जो वर्जन है केबल पैट्रोल इंजन के साथ ही एविलेबल है मारूती सुजूकी ECO के अगर हम भूट स्पेस की बात करें तो इसके 5 सीटर कॉन्फिगरेशन में आपको CNG सिलेंडर रखने के बाब जूद काफी जगा मिल जाती है दोस्तों चलिए दोस्तों बात करते हैं मारूती सुजूकी ECO के इंजन की तो इसमें दिया गया है दोस्तों BS6 compliant 1.2 लीटर पैट्रोल इंजन और पाउर स्पेसिपिकेशन के अगर हम बात करें तो 62 BSP की पाउर एंड 85 एनम का पीक टॉक जनेर करता है और इसमें दिया गया है 5-speed manual transmission जहां तक माइलेज की बात करें तो CNG में आपको 21.49 km kg की माइलेज कंपनी क्लेम करती है वहीं पैट्रोल में 15 km पेल की माइलेज कंपनी क्लेम करती है दोस्तों जहां तक power performance की बात करें BS6 compliant की तो BS4 compliant engine के मुकाबले में थोड़ी सी कमी आई है दोस्तों जो इसका BS4 compliant engine था पिछला वाला 73 BSP की power and 101 एनम का पीक टॉक जाने चुटिया करता था मारोती सुजू की eco में अगर हम safety features की बात करें तो इसमें दिया गया है driver side, airbag, ABS with EVD, reverse parking, sensors, front seat belt reminder, driver side and co passenger side और इसके लावा इसमें दिया गया है दोस्तों speed alert system, engine immobilizer, child safety lock, front impact beam, side impact beam जैसे safety features प्रोबाइट किये गया है यह थी दोस्तों latest update मारोती सुजू की eco cng bs6 variant से जुड़ी जानकारी आपको कैसी लगी नीचे comment section में ज़रूर बताएगा दोस्तों और एक like तो बनता है दोस्तों चैनल को subscribe किये बगार बिलकुल मच जहेगा क्योंकि मैं अपने चैनल पे रोजाना यह हुए automobile sector से जुड़ी news, reviews, test drives, work arounds, comparison, accessories आपसे साज़ा करता रहता हूँ चैनल दोस्तों आसे ले वस इतना ही मिलते हैं नई वीडियो पे तब तक के लिए thank you दन्ने बात, चैनल